एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, लास्ट ईयर 2020 में एक अपडेट आया था कि एनटीपीसी लेह और दिल्ली में as a pilot project hydrogen fuel cell bus service को स्टार्ट करेगी, लेकिन उसके बाद लॉकडाउन, पेंडेमिक, सब कुछ हम जानते हैं क्या हुआ। तो पूरे एक साल बाद दोबारा से अपडेट दोबारा निकल कर आया है, इसी से जुड़ा। लेकिन इस बार अपडेट थोड़ा चेंज है। एनटीपीसी ने कंफर्म किया दोबारा से कि वो फिलहाल दिल्ली टू जयपुर रोड पर एक premium hydrogen fuel cell bus service को स्टार्ट करेगी और इसको एज ए पायलट प्रोजेक्ट चलाया जाएगा। अगर सक्सेस रहता है तो इसको और ब-, शहरों में जहां पर पोल्यूशन की ज़्यादा दिक्कत है वहां पर लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों, वैसे भी भारत में जो ग्रीन मोबिलिटी है वो काफ़ी स्पीड अप, एक काफ़ी अच्छी स्पीड से वो बढ़ रहा है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी जहां पहले electric बसेज, electric कार्स को प्रमोट कर रही थी, वहीं अब उनका ज़्यादा focus hydrogen fuel cell technology पर है। और ये जो अपडेट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं है। इससे पहले भी 2018 में टाटा मोटर्स और इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने मिलकर एक पायलट प्रोजेक्ट चलाया था। मुंबई में उन्होंने फ्यूल सेल जो बसेज है, बस सर्विस, उसको स्टार्ट किया था एज ए पायलट प्रोजेक्ट। लेकिन ओवरऑल उसका रिजल्ट क्या रहा था उससे जुड़ा कोई अपडेट नहीं निकल कर आया अभी तक। और पिछले साल दिसंबर मंथ में, दिसंबर 2020 में भी अपडेट मैंने आपके साथ शेयर किया था कि Indian oil corporation 15 fuel cell buses को खरीदेगा न्यू दिल्ली के लिए। ऑलरेडी उसके लिए जो टेंडर था उसको भी निकाला गया है। और इन हाइड्रोजन बसेस के लिए जो हाइड्रोजन की रिक्वायरमेंट रहेगी वो जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का आर एन डी सेंटर है फरीदाबाद में, वहां पर इस हाइड्रोजन को प्रोड्यूस किया जाएगा। तकरीबन जो अभी सेटअप किया गया उसमें हर रोज 1 टन तक कैपेसिटी का हाइड्रोजन बनाया जा सकता है। तो इसको कमेंट में कई बार पूछा गया कि बिल्कुल टाटा मोटर्स तो जैसे फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी पर कम काम कर रहा है, पहले भी कई बार अपडेट निकल कर आया है, तो महिंद्रा एंड महिंद्रा इस पर क्या कर रहा है? तो दोस्तों चिंता मत कीजिए, महिंद्रा भी कहीं किसी तरह से कम नहीं है, वो भी बिल्कुल इस टेक्नोलॉजी पर काम कर रहा है, उनकी आर एन डी चल रही है। इसके अलावा महिंद्रा ना सिर्फ electric पर अच्छा कर रहा है, फ्यूल सेल पर काम कर रहा है, आर एन डी चल रही है, उसके अलावा जो अदर्स battery technology है, लाइक एक अपडेट ये भी आपके साथ शेयर किया कि ऑलरेडी एक ज्वाइंट वेंचर किया गया है जिसमें Mahindra electric, Indian Oil Corporation और जो जायल की कंपनी है फिनर्जी मिलकर जो इनकी जायल फर्म की जो टेक्नोलॉजी है battery technology, aluminium air battery या मेटल एयर बैटरी, उसको महिंद्रा ट्रियो electric रिक्शा पर टेस्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जो टेक्नोलॉजी है एल्यूमिनियम एयर बैटरी या मेटल एयर बैटरी, ये वाकई में ही भारत के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है क्योंकि एल्यूमिनियम भारत में ईजिली और सस्ता अवेलेबल है। और अगर ये टेस्ट रन, ये ट्रायल, ये जॉइंट वेंचर सक्सेस रहता है तो दोस्तों बिल्कुल जो हमारी डिपेंडेंस है लिथियम बैटरी के लिए वो बहुत बहुत हद तक कम हो सकती है। कोई भी नया अपडेट निकल कर आएगा इस जॉइंट वेंचर से, बिल्कुल आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले। ओवरऑल आपका इस अपडेट के बारे में क्या सोचना है, क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।